मैं आज आपको पेरीफेरल न्यूरोपैथी के लक्षणों से छुटकारा पाने के साथ ही इसके मूल कारण की भी जानकारी दूंगा। कई डॉक्टर आपको इसकी कोई रेमेडी दे देंगे, लेकिन आपको इस प्रॉब्लम के काम करने के असली तरीके की समझ नहीं देंगे। मैं आज आपको बेहद सरल तरीके से इसके बारे में बताऊंगा, क्योंकि जब एक बार आपको इसके मूल कारण का पता चल जाएगा तो आपको इस प्रॉब्लम का फिर से सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि आपको मालूम होगा कि आपको क्या करना है। डायबिटिक न्यूरोपैथी एक ऐसी कंडीशन है जो आमतौर पर आपकी टांग के निचले हिस्से और कभी-कभार हाथ को भी प्रभावित करती है। सवाल ये उठता है कि इस प्रॉब्लम से ये एरिया ही क्यों प्रभावित होता है। ये सबसे पहला संकेत है जो हमें बताता है कि आप में ब्लड शुगर की गंभीर समस्या हो सकती है, क्योंकि आपके शरीर में बहुत लंबी लंबी नर्व होती हैं और जो नर्व सबसे बाहर होगी वही सबसे पहले और सबसे ज्यादा प्रभावित होगी, क्योंकि आपके शरीर में वही ऐसा एरिया है जिसे सबसे कम ऑक्सीजन या फ्यूल प्राप्त होता है। हार्ट के आसपास की नसों को सबसे ज्यादा ऑक्सीजन और फ्यूल प्राप्त होता है। मैं यहाँ मुख्य रूप से डायबिटीज और ब्लड शुगर की प्रॉब्लम पर फोकस करने वाला हूं, क्योंकि पेरीफेरल न्यूरोपैथी के दूसरे कारण भी हैं, लेकिन इतने आम नहीं हैं, जैसे कि कीमोथेरेपी और हाइपोथायराइडिज्म। कुछ एक प्रकार की ऑटो इम्यून बीमारियों के कारण भी ये प्रॉब्लम पैदा हो सकती है। किसी मेडिसिन, वायरस और लाइम बीमारी के कारण भी ये प्रॉब्लम शुरू हो सकती है। डायबिटीज चार तरह के टिश्यूओं को प्रभावित करती है। इनमें नर्व टिश्यू, आर्टरीज, आंख और किडनी का टिश्यू शामिल है। लेकिन पेरीफेरल न्यूरोपैथी आपको बहुत ज्यादा तकलीफ दे सकती है, क्योंकि आप पैरों से ही चलते हैं और कभी-कभार पैरों में हल्का दर्द हो सकता है। कभी-कभार आपको जलन, कभी गंभीर दर्द और कभी-कभार खुजली भी हो सकती है। इन स्थितियों में आपकी नर्व में कुछ अजीब चल रहा होता है। प्रॉब्लम यह है कि अगर हम समय रहते इसका इलाज नहीं करवाते हैं तो टांग के निचले एरिया में अल्सर और गैंग्रीन भी हो सकता है। अगर आप इसकी कार्यप्रणाली समझ जाते हैं तो इसका समाधान खोजना बेहद आसान हो जाता है। आपकी टांग के निचले हिस्से की नसों में कुछ चीजें चलती रहती हैं। यहां आप एक इंसुलेटेड तार देख पा रहे हैं। ऐसा ही इंसुलेशन आपकी नसों या नर्व के ऊपर मौजूद रहता है। उस इंसुलेशन को माइलिन कहते हैं। डायबिटीज के मरीज में ये माइलिन टूटने और उखड़ने लगता है और एक ऐसा पॉइंट आ जाता है जब आपकी नर्व पूरी तरह से खुल जाती है। दूसरी स्थिति में आपके पैरों के तलवों में खून का सर्कुलेशन कम होने लगता है। खून नर्व तक नहीं पहुंच पाता क्योंकि खून का प्रवाह ठीक से नहीं हो रहा है, क्योंकि शायद आपके वैस्कुलर सिस्टम में कोई खराबी है, तो उसके कारण आपकी नर्व को पर्याप्त खून या पोषण नहीं मिल पाता। मैं चीजों को बेहद सरलता से समझाना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि आप समझें कि कोशिकीय स्तर पर यहां आखिर चल क्या रहा है। आपने मेरे कुछ दूसरे वीडियोस में देखा होगा कि मैंने उनमें माइटोकॉन्ड्रिया का जिक्र किया है, जिन्हें हमारे शरीर की एनर्जी फैक्ट्री कहते हैं, और अगर आपको डायबिटीज है और आप बहुत ज्यादा शुगर खा लेते हैं तो हमारी फैक्ट्री की मोटर ओवरलोड हो जाती है। लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया से पहले शरीर में एक प्री मोटर भी होती है जो ग्लूकोज को एक ऐसी फ्यूल में बदल देती है जिसका माइटोकॉन्ड्रिया इस्तेमाल करता है।
असल प्रॉब्लम यहीं पर शुरू होती है। ग्लूकोज आपके शरीर में अपनी यात्रा शुरू करता है, वो विभिन्न चरणों से गुजरता है और आखिर में माइटोकॉन्ड्रिया तक पहुंचता है, ताकि माइटोकॉन्ड्रिया उस फ्यूल का इस्तेमाल कर पाए और शरीर ठीक से काम कर पाए। लेकिन इस कार्य प्रणाली के आखिरी चरण में एक एंजाइम काम करना बंद कर देता है, क्योंकि आप बहुत ज्यादा फ्यूल के साथ इस कार्बोरेटर को ओवरलोड कर देते हैं और आप विटामिन मिनरल रूपी स्पार्क प्लग को भी हटा देते हैं। ये प्रॉब्लम असल में न्यूट्रिएंट्स की कमी के कारण पैदा होती है, क्योंकि जब आप बहुत ज्यादा शुगर खाते हैं और ये शुगर आपके खून में बहने लगती है, तब न्यूट्रिएंट्स की मांग बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है। आखिर में आपके टिश्यूओं में न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है और ये पूरी तरह से खाली हो जाते हैं। टिश्यूओं में न्यूट्रिएंट्स खत्म होने के बाद ग्लूकोज फ्यूल के उस फॉर्म में कन्वर्ट नहीं हो पाता जिस फॉर्म का माइटोकॉन्ड्रिया इस्तेमाल करता है। एक ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है जहां इस बायोकेमिकल मार्ग पर एक ढक्कन लग जाता है और रास्ता ब्लॉक होने लगता है। फिर ये चीजें हमारे सिस्टम में जमा होने लगती हैं और उसके कारण आप में लैक्टिक एसिडोसिस, फ्री रेडिकल और कई तरह की समस्याएं पैदा होने लगती हैं। एंजाइम्स आपके शरीर में लगभग सभी तरह के काम करते हैं। ये एंजाइम एक चीज को दूसरी में कन्वर्ट करते हैं। इन एंजाइम्स के सहायक एंजाइम्स या को फैक्टर्स भी होते हैं, जो मुख्य रूप से विटामिन्स और मिनरल्स ही होते हैं। मैं आपको इस प्रोसेस में होने वाली एक चीज की जानकारी देना चाहता हूं। आपके शरीर में विभिन्न तरह के बैकअप प्लान होते हैं, आप उन्हें प्लान बी भी कह सकते हैं, ताकि शरीर को एनर्जी दी जा सके। एक वैकल्पिक मार्ग है, उस मार्ग का बाई प्रोडक्ट सोर्बिटोल है, जो कि एक शुगर एल्कोहल है। सोर्बिटोल के साथ प्रॉब्लम यह है कि सोर्बिटोल कुछ टिश्यूओं में चिपक जाता है, जैसे कि आपकी आंख का लेंस, जिसके कारण आपको मोतियाबिंद हो जाता है। अगर ये रेटिना में चिपकता है तो आपको डायबिटिक रेटिनोपैथी का सामना करना पड़ता है, जो रेटिना की एक प्रॉब्लम है। इन स्थितियों में सेल्स सूजने लगते हैं। सोर्बिटोल उन सेल्स में पहुंच जाता है जो नर्व की बाहरी परत यानी कि माइलिन को बनाते हैं। ये परत सूज जाती है और टूटने लगती है, जिससे नर्व का इंसुलेशन खत्म हो जाता है। फिर सोर्बिटोल फ्रुक्टोज में भी कन्वर्ट हो जाता है, जिससे बड़ी प्रॉब्लम्स पैदा हो जाती हैं। बड़ा सवाल ये है कि ये कौन से को फैक्टर्स हैं जो उस एंजाइम को काम करने में मदद करते हैं और नसों को हील करना शुरू करते हैं ताकि आपको दर्द से छुटकारा मिल पाए। सबसे पहला को फैक्टर विटामिन बी वन है। प्रॉब्लम यह है कि अगर आपको पहले से डायबिटीज़ है और आप अपनी डाइट से विटामिन बी वन पाने की कोशिश करते हैं तो आपको मुश्किल आ सकती है, क्योंकि इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको हद से ज्यादा विटामिन बी वन की जरूरत पड़ेगी। जिन डॉक्टरों को न्यूट्रिशन का कोई भी ज्ञान नहीं है, मैंने अक्सर उन्हें कहते हुए सुना है कि आप अपने फूड्स या भोजन से सभी न्यूट्रिएंट्स हासिल कर सकते हैं।
आपको भोजन से थोड़े बहुत न्यूट्रिएंट्स मिल सकते हैं, लेकिन सारे न्यूट्रिएंट्स प्राप्त करना बहुत मुश्किल है, खासकर जब आप किसी प्रॉब्लम को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। आप विटामिन बी वन तो ले सकते हैं, लेकिन बी वन के साथ एक प्रॉब्लम है। विटामिन बी वन एक वाटर सॉल्यूबल विटामिन है। वाटर सॉल्यूबल विटामिन को फैट सॉल्यूबल नर्व के अंदर घुसने में प्रॉब्लम आती है, इसलिए इसे सिंथेटिक रूप से तैयार किया जाता है, जिसे बेनफोटामीन कहते हैं। आमतौर पर इसकी एक गोली 300 मिलीग्राम की होती है और आप एक दिन में चार बार इसकी एक एक गोली ले सकते हैं। कभी कभार आपको रेमेडी के तौर पर कुछ सप्लीमेंट भी मिल जाएंगे, जिनमें लिपोइक एसिड भी शामिल है। लिपोइक एसिड उस एंजाइम का एक को फैक्टर है जो काम नहीं कर रहा है। ये बात मैं हजारों लोगों का इलाज करके और 30 साल के अनुभव से कह रहा हूं। मैंने बहुत सारे डायबिटीज रोगियों के साथ काम किया है, इसलिए मैंने बार बार इस रेमेडी का इस्तेमाल किया है और मुझे इस प्रॉब्लम में सफलता मिलने का बहुत बड़ा अनुभव है। इन गतिविधियों में तीन अतिरिक्त न्यूट्रिएंट्स भी शामिल हैं, यानी कि vitamin B five, vitamin B two और विटामिन बी थ्री। ये उस एंजाइम के को फैक्टर्स हैं जो ग्लूकोज को मेटाबोलाइज करने में मदद करता है। ये एंजाइम ग्लूकोज को एक ऐसी चीज में कन्वर्ट करता है जिसे आपका माइटोकॉन्ड्रिया इस्तेमाल करता है। अगर आपको डायबिटीज है और आप बहुत ज्यादा न्यूट्रिशन ले रहे हैं तो शायद आप पेरीफेरल न्यूरोपैथी से बच जाएं, लेकिन आप ऐसा क्यों करना चाहेंगे? क्यों ना कार्ब खाना कम करके इस प्रॉब्लम को जड़ से ठीक किया जाए। आपको कम कार्ब के साथ इंटरमिटेंट फास्टिंग शुरू करनी होगी। आपको ये काम इसलिए भी करना चाहिए क्योंकि समय बीतने के साथ ही डायबिटीज के कारण विभिन्न तरह की प्रॉब्लम्स पैदा होने लगती हैं, जो आपके नर्वस सिस्टम के साथ ही आपके दिमाग में भी पहुंचने लगती हैं। पैरों और हाथों में दर्द इसके शुरुआती लक्षण हैं, लेकिन फिर ये लक्षण आपके शरीर के दूसरे हिस्सों में भी फैल सकते हैं, खासकर आपके ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम में प्रॉब्लम शुरू हो सकती है। आपको कब्ज हो सकता है, पेट में दर्द रहता है, आपको हार्ट से जुड़ी प्रॉब्लम्स का सामना भी करना पड़ सकता है। वैसे आप अपनी डाइट बदल सकते हैं और आपको अपने पैरों के तलवों में बड़ी राहत देखने को मिल सकती है, लेकिन मैंने कुछ लोगों को अस्थायी राहत मिलते हुए देखा है। ये प्रॉब्लम पूरी तरह से दूर नहीं होती जब तक कि वे बेनफोटामीन और लिपोइक एसिड के हाई डोज नहीं लेते। आखिरकार असल प्रॉब्लम को ठीक करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, जो कि है आपकी डाइट, और उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।